सो गाइस, आज के इस वीडियो में हम लोग Google Pay Ace credit card unpack करेंगे जो कि हमें बाई पोस्ट डिलीवर्ड किया गया है। सो इस वीडियो में इसका फर्स्ट लुक देखेंगे, कैसे एक्टिवेट करना है, पिन कैसे जनरेट करना है, क्या चार्जेस है, क्या बेनिफिट है, सारा कुछ एक ही वीडियो में कवर होगा। सो प्लीज वीडियो को ज़रूर एक लाइक कर दीजिएगा। So let get start to the video. So ये क्रेडिट कार्ड हमें कुछ इस तरीके के पाउच में डिलीवर्ड किया जाता है, जिसमें सबसे पहले प्लास्टिक का एक रैप है जिससे थोड़ा सा सिक्योरिटी इन्हेंस हो जाता है। उसके बाद आपको अंदर में एक पाउच देखने को मिलेगा जिसमें आपको एक्सिस बैंक की ब्रांडिंग की गई है। तो इसे हम लोग कट करेंगे, हमने ऑलरेडी कट कर रखा है। तो इसके अंदर कुछ आपको बेसिक से डॉक्यूमेंटेशंस देखने को मिलेंगे, जिसमें सबसे पहले बताया गया है कि आपको अपने क्रेडिट कार्ड को एक्टिवेट करना होता है, जो कि आरबीआई के रूल के हिसाब से ये मैंडेटरी हो गया है। तो कैसे एक्टिवेट करना है वो मैं बता दूंगा। और उसके बाद आपको सेकंड पेज में ही अपना क्रेडिट कार्ड देखने को मिल जाएगा। तो ये रहा हमारा Google Pay Ace credit card, कुछ इस तरीके का दिखता है। मैं आपको थोड़ा करीब से दिखाता हूँ। तो जैसे आप इसे यहाँ से पुल ऑफ करेंगे, इस तरीके का ये कार्ड है। कार्ड का फर्स्ट लुक देख सकते हैं। ऊपर में आपको एक्सिस बैंक की ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे ऊपर में एस मेंशन किया गया है। एनएफसी का साइन है, मतलब आप इस कार्ड से कॉन्टैक्टलेस पाँच हज़ार रुपये का ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। ये वीज़ा नेटवर्क के साथ आता है, तो वीज़ा सिग्नेचर के जो भी बेनिफिट्स है वो आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। आपका नाम यहाँ पे मेंशनड रहता है, आपके कार्ड का नंबर यहाँ पे मेंशनड है, आपका एक्सपायरी डेट यहाँ पे मेंशनड है और बैक साइड में आपको सीवीवी देखने को मिल जाता है, चिप की सिक्योरिटी आपको देखने को मिल जाएगी। तो ओवरऑल कार्ड का लुक कुछ इस तरीके का है, बहुत ही अच्छा टेक्सचर्स दिया गया है। आपको लुक कैसा लगा कॉमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। और ये एक पीवीसी कार्ड है तो आपको ड्यूरेबिलिटी भी देखने को ठीक ठाक मिल जाएगी। तो आप लुक कॉमेंट करके बता सकते हैं कि आपको Google Pay Ace credit card का लुक कैसा देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये कार्ड का फर्स्ट लुक हो गया। यहाँ पे पेपर्स में कुछ इस कार्ड के बेनिफिट्स बताए गए हैं, जिससे मैं डिटेल्स में और अच्छे से कवर करूंगा। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता देना चाहूँगा इस कार्ड में मुझे कितना लिमिट देखने को मिला है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं एटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का मुझे यहाँ पे क्रेडिट कार्ड लिमिट देखने को मिल गया है, जो कि इंटरनेशनल भी यूज़ किया जा सकता है और डोमेस्टिक ट्रांजेक्शन के लिए आप यहाँ पे यूज़ कर पाएंगे। इस कार्ड का जो ज्वाइनिंग चार्ज है वो चार सौ निन्यानवे रुपये प्लस जीएसटी है, लेकिन आप इसे जो है रिवर्स कर सकते हैं, वो मैं वीडियो के आगे मैं बता दूंगा। इस कार्ड का एनुअल चार्ज आपको चार सौ निन्यानवे रुपये प्लस जीएसटी है, इसे भी आप रिवर्स करवा सकते हैं। तो ये कैसे होगा ये भी मैं आपको आगे बता दूंगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो है Google Pay Ace credit card का फर्स्ट लुक देख सकते हैं। कार्ड का लिमिट मुझे कितना देखने को मिला वो मैंने यहाँ पे बता दिया है। अब हम लोग इस क्रेडिट कार्ड के फीचर्स, बेनिफिट एंड चार्जेस के बारे में बात करेंगे। तो सबसे बड़ा बेनिफिट इस कार्ड का ये है कि इसमें आपको पाँच परसेंट का अनलिमिटेड कैशबैक देखने को मिलता है बिल पे एंड रिचार्जेस में। इसके लिए आपको कुछ खास नहीं करना है, गूगल पे में इस क्रेडिट कार्ड को ऐड करना है और गूगल पे के जरिए आप कोई भी रिचार्ज करते हैं, बिल पेमेंट करते हैं, तो आपको पाँच परसेंट का अनलिमिटेड कैशबैक देखने को मिलेगा, जिसमें कोई भी कैपिंग यहाँ पे नहीं है। आप थोड़े से नीचे आएंगे, यहाँ पे मेंशन भी किया गया है कि आप गूगल पे के जरिए इलेक्ट्रिसिटी बिल पेमेंट करते हैं, इंटरनेट का बिल पेमेंट करते हैं, गैस हो गया या कोई भी आप बिल पेमेंट करते हैं तो आपको पाँच परसेंट का अनलिमिटेड कैशबैक देखने को मिलेगा। सेम उसी तरीके से आप अपना डीटीएच रिचार्ज करते हैं, मोबाइल का रिचार्ज करते हैं वाया गूगल पे, तो आपको पाँच परसेंट का अनलिमिटेड कैशबैक देखने को मिलता है, जो कि बहुत ही बेस्ट कार्ड है, डेफिनेटली आपको अप्लाई करना चाहिए, ठीक है।
इसके कुछ प्रीफर्ड पार्टनर्स भी है, जैसे कि स्विगी हो गया, जोमेटो हो गया, ओला में अगर आप ट्रांजेक्शन करेंगे तो इसमें आपको चार परसेंट का अनलिमिटेड कैशबैक देखने को मिलेगा, इसमें कोई भी कैपिंग नहीं है, ठीक है। उसके बाद आप कहीं भी इस कार्ड से स्पेंड करते हैं, चाहे ऑनलाइन स्पेंड करिए, ऑफलाइन कहीं भी स्पेंड करिए, पॉस मशीन में स्वाइप करिए, आपको टू परसेंट का अनलिमिटेड कैशबैक देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी अच्छा इसमें वैल्यू निकल करके आ जाता है। तो बहुत ही बेस्ट है। पाँच परसेंट का अनलिमिटेड कैशबैक हो गया बिल पेमेंट्स एंड रिचार्ज में, चार परसेंट का अनलिमिटेड कैशबैक हो गया स्विगी, जोमेटो, ओला में, और दो परसेंट का अनलिमिटेड कैशबैक हो गया कहीं भी स्पेंड करने पर। तो ये क्रेडिट कार्ड को काफ़ी बेस्ट यहाँ पे बना दिया जाता है, ठीक है। तो ये इसका कैशबैक बेनिफिट हो गया। कैशबैक जो भी आपको मिलेगा वो आपके स्टेटमेंट में क्रेडिट कर दिया जाएगा, तो इसमें आपको कोई भी रिवॉर्ड रिडीम करने का टेंशन नहीं होता है, ठीक है। इसके बाद आपको इसमें एयरपोर्ट का लॉन्ज एक्सेस भी देखने को मिलता है, जो कि डोमेस्टिक आप चार कॉम्प्लीमेंट्री विजिट पर कैलेंडर ईयर में ले सकते हैं, जिसमें यहाँ पे लिस्ट है, आप देख पाएंगे। टोटल यहाँ पे चौदह लाउंज है, आप यहाँ पे नाम भी पढ़ सकते हैं। इन सारे लॉन्ज में आप जो है पर ईयर में चार कॉम्प्लीमेंट्री यहाँ पे एक्सेस ले पाएंगे, ठीक है। तो बहुत ही लिमिटेड सिटी में है और बहुत ही लिमिटेड लॉन्च है, तो उतना कुछ खास यहाँ पे नहीं बोला जा सकता है, ठीक है। उसके बाद आपको वन परसेंट का इसमें फ्यूल सरचार्ज वेवियर भी मिल जाएगा, जिसमें आपको चार सौ से चार हज़ार के बीच का ही ट्रांजेक्शन करना होगा। मैक्सिमम बेनिफिट आप पाँच सौ रुपया पर स्टेटमेंट यहाँ पे ले सकते हैं। उसके बाद आपको डाइनिंग डिलाइट्स देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद आप ईएमआई वगैरह में भी कन्वर्ट करवा सकते हैं अपने परचेज को। तो ये इसके कुछ बेनिफिट्स के बारे में मैंने कवर कर दिया, ठीक है। उसके बाद चेक योर एलिजिबिलिटी, कार्ड कैसे अप्लाई करना है वो मैं थोड़े आगे आपको बताता हूँ, कार्ड मुझे कैसे मिला वो भी अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँगा। लेकिन उससे पहले हम लोग फ़ी एंड चार्जेस के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो देखो इस क्रेडिट कार्ड का फ़ी एंड चार्जेस बहुत ही नॉर्मल है अगर देखा जाए इसके वैल्यू बैक के बेसिस पे, क्योंकि आपको ज्वाइनिंग फ़ी मात्र चार सौ निन्यानवे रुपया लिया जाता है। लेकिन इसमें एक कैच है, अगर आप जो है कार्ड इशू होने के 45 दिन के अंदर मात्र दस हज़ार रुपये इस कार्ड से स्पेंड कर देते हैं तो आपसे जो भी ये चार सौ निन्यानवे रुपये का ज्वाइनिंग चार्ज लिया गया है वो आपको रिवर्स कर दिया जाएगा। तो यहाँ की बहुत ही अच्छी बात है, 45 दिन के अंदर बस दस हज़ार रुपया खर्च कर देना इस कार्ड से, चार सौ निन्यानवे रुपया जो आपसे ज्वाइनिंग चार्ज लिया गया वो आपको वापस कर दिया जाएगा, ठीक है। सेकेंड ईयर से आपको एनुअल चार्ज देना पड़ेगा चार सौ निन्यानवे रुपये प्लस जीएसटी। ये भी आप वेब ऑफ करवा सकते हैं। अगर आप एक साल में इस कार्ड से दो लाख रुपया खर्च कर लेते हैं तो आपसे जो है चार सौ निन्यानवे रुपये प्लस जो जीएसटी चार्ज है वो आपसे यहाँ पे नहीं लिया जाएगा। तो बहुत ही नॉर्मल सा चार्ज है, क्योंकि अगर वैल्यू बैक देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है। चार्जेस के मामले में ज़्यादा नहीं है, ज्वाइनिंग चार्ज तो मात्र दस हज़ार स्पेंड करने में ही वेब ऑफ हो जाएगा और एनुअल चार्ज में आपको दो लाख स्पेंड करना पड़ेगा, जो कि ठीक ठाक है, ठीक है। तो ये इसके चार्जेस के बारे में मैंने कवर कर दिया। बाकी यहाँ पे जो भी कैश विड्रॉल फी आप करेंगे तो जो नॉर्मली एक्सिस बैंक में चार्जेस लगते हैं वो आपको यहाँ पे पे करना पड़ेगा, तो आप यहाँ पे आकर के देख सकते हैं। एक वैल्यू चार्ट भी बताया गया है कि किस तरीके से आप ट्रांजेक्शन करेंगे तो मैक्सिमम आप बेनिफिट ले सकते हैं। तो ये मैंने आपको ओवरऑल बता दिया कि Google Pay Ace Credit Card के क्या बेनिफिट्स है एंड क्या चार्जेस है, वो मैंने कवर कर दिया है। अब इस कार्ड को जो है एक्टिवेट करना होता है, क्योंकि आरबीआई के रूल के हिसाब से जितने भी न्यू क्रेडिट कार्ड इशू किए जा रहे हैं सारे क्रेडिट कार्ड को आपको एक्टिवेट करना होगा। तो इसके लिए आपको यहाँ पे एक एक्टिवेशन कोड दिया जाता है जो कि यहाँ पे मेंशन किया गया है। इसे आपको एक्सिस मोबाइल बैंकिंग के जरिए एक्टिवेट करना होगा। तो इसके लिए आप जो है अपना Axis mobile banking application open करेंगे। आपको अपने क्रेडिट कार्ड वाले सेक्शन में जाना है।
यहाँ पे आपको आपका क्रेडिट कार्ड शो किया जाएगा। आपके पास जितने भी क्रेडिट कार्ड होंगे वो यहाँ पे शो किए जाते हैं, जैसे कि मेरे पास माइजोन कार्ड भी है, एक्सिस फ्लिपकार्ट कार्ड भी है और ये रहा हमारा Google Pay Ace credit card. तो इसे हमें अभी एक्टिवेट करना होगा। तो इसके लिए आप जस्ट यहाँ पे अनबॉक्स पे क्लिक करेंगे। जैसा आप अनबॉक्स पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे बोला जाएगा डिलीवरी वेरीफाइड, यानी कि आपके कार्ड को सक्सेसफुली डिलीवर्ड कर दिया गया है, वो यहाँ पे बताया जा रहा है। तो जस्ट आपको यहाँ पे इन्वेलप पे क्लिक करना है। जैसा आप यहाँ पे क्लिक करते हैं, अच्छा सा एक एनिमेशन बन करके आता है, आप देख सकते हैं इस तरीके का आएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे में नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसा आप यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, सबसे पहले आपको कार्ड का यूजर्स बताना होगा। तो एज पर आरबीआई रूल आपको अपना लिमिट सेट करना होगा। तो आपको सबसे पहले ई कॉमर्स ट्रांजेक्शन इसे यहाँ पे ऑन करना होगा। उसके बाद आपको कॉन्टैक्टलेस ट्रांजेक्शन है इसे यहाँ पे ऑन करना होगा। तो सारे ट्रांजेक्शन आप यहाँ पे ऑन कर लेंगे। एटीएम ट्रांजेक्शन आप इसे ऑफ भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप सारे ट्रांजेक्शन्स को ऑन कर लेंगे ताकि आप अपने क्रेडिट कार्ड को यूज़ कर सको। तो हमने यहाँ पे ऑन कर दिया, नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। जैसा आप यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, उसके बाद पूछा जाएगा कि आप इस कार्ड को इंटरनेशनली यूज़ करना चाहते हैं या नहीं चाहते हैं। तो अगर आपको इस कार्ड को इंटरनेशनल यूज़ नहीं करना है तो आप इसे ऑफ रखेंगे, तो इससे फ्रॉड होने के चांसेस कम हो जाते हैं, क्योंकि ज़्यादा करके फ्रॉड्स आपको इंटरनेशनल वेबसाइट में ही देखने को मिलता है। अगर आपका यूजर्स नहीं तो डेफिनेटली इसे ऑफ में ही रखेंगे। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना क्रेडिट कार्ड का पिन बनाना पड़ेगा। तो चार डिजिट का आपको पिन यहाँ पे क्रिएट करना होता है। तो जस्ट यहाँ पे सेंड ओटीपी में क्लिक करना है। जैसा आप सेंड ओटीपी में क्लिक करेंगे, आपके रजिस्टर्ड मोबाइल फ़ोन नंबर में एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे फिलअप करना है। सो ओटीपी हमने फिलअप कर दिया, जस्ट वेरीफाई में क्लिक करेंगे। जैसा आप वेरीफाई पे क्लिक करते हैं, उसके बाद आपको चार डिजिट का पिन सेलेक्ट करना है, जिसके जरिए आप कहीं भी ऑफलाइन ट्रांजेक्शन कर पाएंगे। यहाँ पे आप अपने मर्जी के हिसाब से कोई भी चार डिजिट का पिन बना लेंगे। फिर सेम उसी पिन को यहाँ पे कंफर्म करेंगे, then यहाँ पे सेट पिन में क्लिक करेंगे। तो हमने यहाँ पे दो बार अपने पिन को फिलअप कर दिया, सेट पिन में क्लिक करते हैं। जैसा आप पिन सेलेक्ट कर लेंगे, उसके बाद आपको अपना एम पिन डालना होगा। तो एम पिन क्या होता है कि जब भी आप अपने एक्सिस मोबाइल एप्लीकेशन में लॉगिन करते हैं तो जो आपको पिन डालना होता है उसी पिन को यहाँ पे फिलअप करेंगे। हमने यहाँ पे पिन फिलअप कर दिया। जैसे आप पिन फिलअप करते हैं, यहाँ पे बोला जाएगा कि कॉन्ग्रेचुलेसन, आपका क्रेडिट कार्ड का पिन सेलेक्ट हो चुका है और आपके क्रेडिट कार्ड को यहाँ पे एक्टिवेट भी कर दिया गया। आपको यहाँ पे मैसेज भी दे दिया जाता है, आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं, जिसमें आपका क्रेडिट कार्ड का जो लिमिट है वो यहाँ पे शो किया जाता है। गो टू डैशबोर्ड में जाएंगे तो अब आप अपने Google Pay Ace credit card को फुल्ली यहाँ पे यूज कर सकते हैं। आप थोड़ा सा यहाँ पे बैक में जाएंगे तो आपके जितने भी क्रेडिट कार्ड है वो यहाँ पे शो किए जाएंगे, जैसे कि एक्सिस क्रेडिट कार्ड मेरा शो किया जा रहा है, Google Pay Ace credit card जो हमने जस्ट एक्टिवेट किया वो यहाँ पे शो किया जा रहा है। उसके बाद हमारा एक्सिस फ्लिपकार्ट क्रेडिट कार्ड है वो यहाँ पे शो किया जा रहा है। तो इस तरीके से आप अपने Google Pay Ace credit card को सेटअप कर सकते हैं, पिन जनरेट कर सकते हैं और एक्टिवेट कैसे करना है वो मैंने यहाँ पे बता दिया है। अब मैं आपको बताता हूँ कि इस कार्ड को गूगल पे में कैसे सेटअप करना है, क्योंकि आप इस कार्ड से जो मैक्सिमम बेनिफिट लेंगे पाँच परसेंट का जो अनलिमिटेड कैशबैक है वो आपको गूगल पे में ट्रांजेक्शन करने पे ही मिलेगा। तो इसके लिए आपको कार्ड को सेटअप करना होता है। तो इसके लिए आप गूगल पे ऐप ओपन करेंगे, अपने प्रोफाइल वाले सेक्शन में क्लिक करेंगे, debit and credit card link करने का ऑप्शन मिलता है, जस्ट आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, आपको यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक करना है। जैसा आप प्रोसीड पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपका जो है बैक कैमरा ओपन हो जाता है। आपको जस्ट अपने क्रेडिट कार्ड को इस तरीके से सामने लेकर के आना है। जैसा आप यहाँ पे सामने लेकर के आएंगे ये ऑटोमेटिक फैच कर लेगा।
आपका कार्ड का नंबर हो गया, आपके कार्ड का एक्सपायरी डेट हो गया। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना सीवीवी नंबर डालना है जो कि आपके क्रेडिट कार्ड के बैक साइड में होता है। हमने यहाँ पे सीवीवी नंबर डाल दिया है। जस्ट आप नीचे आएंगे, यहाँ पे आपको सेव पे क्लिक करना है। जैसा आप सेव पे क्लिक करते हैं आपका जो ये Google Pay Ace credit card है वो सक्सेसफुली यहाँ पे सेटअप हो जाता है। इस तरीके आप देख पाएंगे यहाँ पे कनेक्टिंग योर बैंक लिख करके आ रहा है। जस्ट यहाँ पे आपको टर्म्स एंड कंडीशन एक्सेप्ट करना है, तो आप यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन एक्सेप्ट कर लेंगे। देन उसके बाद आपसे पूछा जाएगा कि आपका जो स्क्रीन लॉक है वही आपका पासवर्ड होगा, क्योंकि जब भी आप ट्रांजेक्शन करेंगे आपको ये पासवर्ड वहाँ पे फिलअप करना होगा। तो जस्ट आप यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। आपको अपना क्रेडिट कार्ड वेरीफाई करवाना पड़ेगा, तो आप जो है ओटीपी के जरिए यहाँ पे वेरीफाई करवा सकते हैं। तो टेक्स्ट पे सेलेक्ट करेंगे, ईमेल पे सेलेक्ट करके यहाँ पे कंटिन्यू में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऑटो फिलअप हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरीके से वेरिफिकेशन किया जा रहा है और हमने यहाँ पे वेरिफिकेशन कोड फिलअप कर दिया। जैसा आप वेरीफाई पे क्लिक करते हैं आपका जो है सक्सेसफुली जो है Google Pay Ace credit card यहाँ पे सेटअप हो जाता है। आपको यहाँ पे टर्न ऑन एनएफसी कर लेना है, तो जिसके जरिए आप जो है एनएफसी के जरिए भी अपना यहाँ पे पेमेंट कर पाएंगे। ठीक है, तो इस तरीके से आप अपने गूगल पे में ace credit card को ऐड कर सकते हैं। सो, इस कार्ड को कैसे अप्लाई करना है मैंने लाइव प्रूफ के साथ ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, बिना इनकम प्रूफ के मुझे ये कार्ड मिल चुका है। तो आप यहाँ पे क्लिक करके इस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं और कार्ड को अप्लाई भी कर सकते हैं। ठीक है, और वीडियो हेल्पफुल लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। मिलता है अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।